हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari. मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है और पूरे भारतवर्ष में हमारे franchise showroom, dealership showroom, FLB partner और एसोसिएट पार्टनर हैं। आज हम बात करेंगे कि हम ऐसा बिजनेस में क्या करें कि आसानी से अपनी सेल को बूम कर सकें, सेल को बहुत बेहतर तरीके से बढ़ा सकें। और ध्यान रखिएगा, बिजनेस में जीतने का एक ही सिद्धांत है, अगर आपकी सेल बढ़ती है तो sales बढ़ने से आपका टर्नओवर बढ़ेगा और टर्नओवर बढ़ने से आपका प्रॉफिट मार्जिन भी बढ़ जाएगा और प्रॉफिट बढ़ने पर ही आपका बिजनेस एक सक्सेसफुल बिजनेस कहलाएगा। आज हम बात करते हैं पांच ऐसे तरीकों की जिसका इस्तेमाल करके कोई भी कंपनी आसानी से अपने बिजनेस में प्रॉफिट और sales दोनों को बढ़ा सकती है।
Metas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
सबसे पहला जो मेथड है जिसको हम बोलते हैं bundle selling. Friends, bundle selling एक ऐसा तरीका है जहां अपने कंज्यूमर को जिसको एक चीज की जरूरत थी उसको कई चीजें इकट्ठी एक साथ बेच देते हैं। आज बहुत सारी कंपनी अपने कुछ प्रोडक्ट्स को इकट्ठा करके एक बंडल बना लेती है और बंडल के माध्यम से एक स्कीम दे देती है। फॉर एग्जाम्पल, एक प्रोडक्ट सौ रुपए का है और दस प्रोडक्ट का बंडल बनाया तो यहां पर उसकी कॉस्ट हो जानी चाहिए एक हजार रुपए, लेकिन वहां नौ सौ पचास रुपए का है। तो कंज्यूमर को ये लगता है यार पचास रुपए का प्रॉफिट हो रहा है। जो कंज्यूमर एक प्रोडक्ट खरीदने आया था वो दस प्रोडक्ट खरीद लेता है। और बंडल सेलिंग का इस्तेमाल ज़्यादातर फेस्टिव टाइम पर किसी ऑफर में, किसी स्कीम के माध्यम से कस्टमर को लुभाने के लिए बहुत ज़्यादा किया जाता है। एक तरह से sales को बूम करने का बहुत अच्छा मेथड है। आप देखिए जितनी भी एफएमसीजी इंडस्ट्री है वहाँ पर कई बार क्या होता है, वो एक पैकेट बना देते हैं, गिफ्ट पैक बना देते हैं, जहाँ पर अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स, जैसे हल्दीराम की अगर बात करूँ तो नमकीन, भुजिया, बिस्किट, काजू का नमकीन और रोस्टेड, अ, उसके जो जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं उन सबका एक पैकेट बनाया तो कस्टमर को लगता है एक बढ़िया गिफ्ट पैकेज भी हो गया, किसी को देने में भी अच्छा लगेगा, ताकि फैमिली में हर व्यक्ति अपनी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ को खा सके। और ज़रूरी नहीं कि ऐसा केवल एफएमसीजी इंडस्ट्री में हो रहा है, काफ़ी सारी इंडस्ट्री ने रिसर्च की कि कौन-कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो किसी एक पर्टिकुलर ज़रूरत के लिए बेहतर हो सकते हैं, तो उन्होंने उसका किट बना दिया। जैसे कोरोना टाइम पर अगर आप देखें तो बहुत सारी जो मेडिकल इंडस्ट्री से रिलेटेड कंपनीज हैं उन्होंने क्या किया, काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स के पैकेज बनाकर, एक बंडल बनाकर कस्टमर को अट्रैक्ट किया। जैसे वहां पर दे दिया भाई, आ, हैंड केयर के लिए आपका, आ, सोप हो गया, आपका डिसइंफेक्शन हो गया, ग्लव्स हो गए, मास्क हो गया, ऐसी सारी चीज़ों का एक पैकेज बनाया और लिख दिया कि भाई एक मेगा किट है जहाँ पर आप हाइजीन से रिलेटेड प्रोडक्ट्स ले रहे हैं। बहुत सारी कंपनीज इस बात को इंप्लीमेंट करती हैं कि भाई कैसे वो एक किट बनाकर एक बंडल के माध्यम से ज़्यादा प्रोडक्ट कस्टमर को बेच सकते हैं। अब मेरा आपसे प्रश्न ये है कि आपका बिजनेस क्या है, आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज क्या हैं और किस तरह से आप उसमें बंडल बनाकर आसानी से कस्टमर को सेल कर सकते हैं, ये मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।
अभी तो मैं आपको पांच तरीके बता रहा हूं फ्रेंड्स, लेकिन बिजनेस में sales को बूम करने के लिए, बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाने के लिए पांच नहीं पचास से ज्यादा तरीके हैं और मैं आपको बताऊंगा वो तरीके आप कैसे सीख सकते हैं। नेक्स्ट जो मेथड है वो है क्रॉस सेलिंग। और क्रॉस सेलिंग का मतलब होता है आपका कंज्यूमर, आपका क्लाइंट जब एक बार एक प्रोडक्ट को ले लेना तो तुरंत उसको उससे संबंधित दूसरा प्रोडक्ट ऑफर करें जिससे आपकी एक्स्ट्रा सेल आने वाली है। जैसे अगर आप देखें, आप मोबाइल फ़ोन लेने जाएं तो मोबाइल फ़ोन सेलर जो होता है ना वो आपको अच्छे से ऑब्जर्व कर लेता है और एक बार जब आप मोबाइल फ़ोन खरीद लेते हैं तो तुरंत उस मोबाइल से संबंधित कौन-कौन से गैजेट्स, कौन-कौन से इक्विपमेंट्स, कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हो सकते हैं वो सारे ऑफर करना शुरू कर देता है। कहता है सर आपने डेढ़ लाख का मोबाइल फ़ोन तो खरीद लिया, पर इसके जो ईयरफोन है वो भी अगर आप लेते तो आपकी किट पूरी हो जाएगी। तो ईयरफोन जो है वो केवल तीन हज़ार रुपये के हैं। और साथ साथ अगर आप एक वॉच भी ले लेते हैं तो स्मार्ट वॉच क्या है, आपको बहुत सारी फैसिलिटी देती है, जिसकी वजह से कस्टमर कई बार एक प्रोडक्ट के साथ बाकी प्रोडक्ट्स को खरीदने के लिए तैयार हो जाता है। और जैसे ही बाकी प्रोडक्ट को खरीदने के लिए तैयार होता है तो समझ लीजिए जिसकी डिमांड नहीं थी उसकी डिमांड भी आपने जनरेट कर दी। और जिस कॉस्ट पर आप एक कस्टमर को एक प्रोडक्ट के लिए लाए थे उसी कस्टमर एक्विजिशन कॉस्ट पर आपने बाकी प्रोडक्ट भी सेल कर दिया। मतलब इन दोनों प्रोडक्ट की सेल के लिए आपने कोई एक्स्ट्रा विज्ञापन नहीं किया, कस्टमर को एक्वायर करने के लिए कोई एक्स्ट्रा मार्केटिंग नहीं की, आपने केवल क्रॉस सेलिंग के माध्यम से अपने प्रोडक्ट्स की सेल बढ़ा ली। अब आप मुझे लिखकर ये बताइए कि आपके कौन-कौन से प्रोडक्ट्स हैं और आपके प्रोडक्ट के संबंधित प्रोडक्ट कौन से हैं जिनको आप क्रॉस सेलिंग के माध्यम से बेच सकते हैं। अगर कोई परेशानी आ रही तो वो परेशानी भी जरूर लिखें। नेक्स्ट जो तरीका है वो तरीका है अप सेलिंग। फ्रेंड्स, अप सेलिंग का ना काफी अच्छा एक ट्रेंड है। कस्टमर ना एक प्रोडक्ट को खरीदने के लिए माइंड मेकअप कर चुका होता है और अपने बजट को ड्राफ्ट भी कर चुका होता है। अब उसके बजट को एक्सटेंड करना वो sales एग्जीक्यूटिव का काम होता है। एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूं, आपने एक बार मन बना लिया कि मुझे एप्पल का एक फ़ोन लेना है, आईफोन 14। आप मार्केट में गए, आपने देखा भाई आईफोन 14 जो है वो 80,000 का है, तो उसने देख लिया कि भाई आपका जो बजट है वो अस्सी हज़ार का और अस्सी हज़ार आप खर्च करने के लिए तैयार हैं। जैसे ही उसको लगेगा कि कस्टमर अस्सी हज़ार खर्च करने के लिए तैयार है तो वो आपको नेक्स्ट प्रोडक्ट और ऑफर कर देगा कि मेरा इसका जो, अ, नेक्स्ट वर्जन है वो क्या है। वो कहेगा कि आईफोन प्रो मैं आपको देता हूँ, वो एक लाख तीस हज़ार रुपये का है, आपको कुछ एक्स्ट्रा पैसा देना है और आपका फ़ोन अपग्रेड हो जाएगा। या मान लीजिए आपने आईफोन प्रो लेने का मन बनाया तो वो कहता है कि सर एक लाख तीस हज़ार का आईफोन प्रो है, अगर आप केवल बीस हज़ार रुपये और देते हैं तो आपको आईफोन प्रो मैक्स मिल जाएगा एक लाख चालीस हज़ार का, है ना। तो ये वो तरीका होता है जिसमें हम करते हैं अप सेलिंग। काफ़ी सारी कंपनीज, खाली मोबाइल फोन कंपनी नहीं, जैसे आप देखिए आपने एक ऐड देखा होगा कि अब दस लाख रुपए में मिल सकती है थार गाड़ी। तो जब आप थार के शोरूम पर गए, आपने गाड़ी को देखा तो उन्होंने बताया सर ये दस लाख रुपए का है ना, ये बेस मॉडल है, इसमें आपका मैनुअल ट्रांसमिशन है और इसमें, अ, फोर बाय फोर भी नहीं है। लेकिन एक और मॉडल हमारे पास है वो चौदह लाख रुपए का है, तो उसमें क्या होगा, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन भी होगा, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी होंगे, साथ साथ इसमें आपको फोर बाय फोर का, अ, व्हील ड्राइव भी मिल जाएगा। तो क्या कहते हैं कि वो अपसेलिंग कर देते हैं। फिर बताते हैं कि सर ये जो मॉडल है ये पेट्रोल मॉडल है, आप डीजल मॉडल लेते हैं, इसके इंजन की कैपेसिटी ये आप हायर कैपेसिटी का इंजन लेते हैं। तो बहुत सारे तरीके से एक कस्टमर के माइंड को मेकअप करके उनको आसानी से अप सेलिंग के लिए तैयार किया जाता है। और अप सेलिंग करने से भी आपका sales वॉल्यूम बढ़ता है, आपका टर्नओवर बढ़ता है, और टर्नओवर बढ़ेगा तो आपका प्रॉफिट भी ज़रूर बढ़ेगा। तो आप ये देखिए कि आपके बिजनेस में कौन सा ऐसा तरीका है जिसमें आप अप सेलिंग कर सकते हैं। आप मुझे अपने प्रोडक्ट के बारे में लिख के बताएं कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स में आपने ऐसी रेंज बनाई है जहां पर आप सेलिंग कर सकते हैं, और उससे संबंधित कोई भी प्रश्न हो तो वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैंने आपसे कहा था ना, sales बढ़ाने के पाँच नहीं पचास ज़्यादा तरीके हैं, और वो सारे कैसे आप सीख सकते हैं मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। नेक्स्ट क्या है, increase your ticket price. Friends, कई बार क्या होता है, कंज्यूमर एक स्मॉल टिकट प्राइस में किसी प्रोडक्ट को पसंद करता है और उसके बाद उसको उस प्रोडक्ट की ना चाहत लग जाती है, टेस्ट लग जाता है कि नहीं यही प्रोडक्ट मेरे लिए बेस्ट है। जैसे आप देखिए कि दो रुपये का, पाँच रुपये का, दस रुपये का एक पाउच आता है, जैसे किसान टमाटो केचप, और एक पर्सन टमाटो केचप को बहुत अच्छे से पसंद कर रहा है। जब धीरे धीरे वो कस्टमर उस प्रोडक्ट को लेके अपना टेस्ट डेवलप कर चुका होगा तो वो देखेगा कि यार हर बार मैं छोटे छोटे पाउच खरीदता हूँ, मेरे पैसे ज़्यादा लगते हैं, क्यों ना मैं इसका बड़ा पैकेट खरीद लूँ। तो बड़े पैकेट में नंबर ऑफ पाउचेज के कंपैरेटिवली ज़्यादा मटेरियल होता है। तो उसने क्या किया, अपने टिकट प्राइस को बढ़ा दिया और क्वांटिटी ऑफ मटेरियल बढ़ा दी, प्लस एक्स्ट्रा सेविंग भी दे दी कि भाई अगर आप दस पाउच खरीदते हैं तब जाके इतना मटेरियल होगा, लेकिन इसकी कॉस्ट नौ पाउच के बराबर है। एज सेम आप शैसे से पाउच पर आए हो, पाउच से आपको लेके बॉटल पर कि ये एक किलो की बॉटल है, यहाँ पर आपकी एक्स्ट्रा सेविंग हो रही है। तो हम इसको बोलते हैं इंक्रीज प्राइस टिकट। आप ऐसा क्या करें कि आपके प्रोडक्ट का प्राइस टिकट बड़ा हो जाए। जैसे ही प्राइस टिकट बड़ा होता है तो आपकी एडवांस सेल हो जाती है एक तरह से। फॉर एग्जाम्पल, अगर वो एक सैशे लेता, आपको पेमेंट देता और उसको कंज्यूम करता, लेकिन उसने एक, एक किलो की बॉटल ले ली, तो एक किलो की बॉटल तो एक महीना चलने वाली है या दो महीने चलने वाली है, तो आपने दो महीने की सेल एडवांस में कर दी। इसका बेनिफिट क्या होता है कि आपका sales का वॉल्यूम तेजी से बढ़ने लगता है, और sales का वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रॉफिट बढ़ेगा। नेक्स्ट जो तरीका है वो क्या है, लो कॉस्ट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी। आज सारी की सारी बड़ी से बड़ी कंपनीज भी ना डिजिटल प्लेटफॉर्म का भरपूर इस्तेमाल कर रही हैं। देखिए, आप किसी भी स्तर पर हों, आप social media का भरपूर इस्तेमाल करते हैं। फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, गूगल एडवर्टीजमेंट है, पिन इंटरेस्ट है, लिंक्डइन है। तो ये वो प्लेटफॉर्म्स है जिसका इस्तेमाल एक कंज्यूमर कर रहा है, और सारी की सारी कंपनी आज डिजिटल मार्केटिंग पर बहुत अधिक फोकस कर रही है। क्यों? क्योंकि डिजिटल मार्केटिंग जो है ना, वो ऑफलाइन मार्केटिंग या ट्रेडिशनल मार्केटिंग के जो बड़े मेथड हैं, TV, FM, radio, newspaper, you, unipole, hoardings, और ये जो तरीके हैं ना, ट्रेडिशनल तो है ही हैं, इनका एक्सपेंस जो है ना वो बहुत ज़्यादा है, इस पर खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। तो कंपनीज क्या करती हैं, लो कॉस्ट मार्केटिंग करती हैं, अपने बजट के हिसाब से अपने कंज्यूमर को टारगेट करते हुए, उसके टेस्ट एंड प्रेफरेंस को टारगेट करते हुए, उसके एरिया को टारगेट करते हुए, उसकी बाइंग कैपेसिटी को टारगेट करते हुए मार्केटिंग करती हैं, जिसकी वजह से एक क्वालिफाइड लीड उन्हें मिलती है और आप ज़्यादा sales वॉल्यूम को कम बजट में बढ़ा सकते हैं। इसीलिए ये ऐसा पांचवा तरीका है जो आज के समय पर हर कंपनी इस्तेमाल कर रही है। और ध्यान रखिएगा, जो कंपनी आज डिजिटल प्लेटफॉर्म पर नहीं आएगी उसका व्यापार या तो घट जाएगा या बंद होने की स्थिति में आ जाएगा। इसलिए आज से ही प्लानिंग करें कि किस तरह से डिजिटल प्लेटफॉर्म के जरिए आप आसानी से अपने बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। मैंने आपसे कहा था ना कि बिजनेस में sales को बढ़ाने के लिए, बिजनेस के वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए, बिजनेस के नेटवर्क को बढ़ाने के लिए, चैनल पार्टनर को बढ़ाने के लिए, फ्रेंचाइजी, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर मेथड पर जाकर बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाने के लिए जरूरत होती है चीजों को सीखने और समझने की। इसीलिए मैंने अपने बिजनेस एक्सपीरियंस के आधार पर आपके लिए कोर्स डेवलप किया है, that is ROPE, result oriented programme for entrepreneur, जिसमें आप सीख सकते हैं कि कैसे बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाना है, एक्सेलरेट करना है, franchise, dealership, distributorship, C and F, super stockist method और अपने बिजनेस को ग्लोबल करके एक बिलियन डॉलर कंपनी बनानी है। अगर नेक्स्ट ट्रेनिंग प्रोग्राम कहां हो रहा है इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर अभी कॉल करें और अपना स्लॉट जरूर बुक करें, क्योंकि ये programme limited number of people के लिए होता है। कंपनीज के डायरेक्टर्स, ओनर्स, सीईओज, हर वो व्यक्ति जो इस काम को समझना चाहता है वो इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में आता है। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि बिजनेस से रिलेटेड सबसे पहले आपको अपडेट इंफॉर्मेशन मिलती रहे और कैसे बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाना है इसकी ट्रेनिंग आप आसानी से सीख सकें, समझ सकें और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट कर सकें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।